आज 12 फरवरी 2024 को शुक्र ने प्रवेश कर दिया है मकर राशि में और वो यहाँ पर 7 मार्च 2024 तक रहेंगे। यहाँ पर मंगल पहले से मौजूद हैं और मकर राशि में मंगल उच्च के माने जाते हैं। मंगल का काम होता है गेट सेट गो, यानी वो एक्शन के लिए तैयार रहते हैं। वहीं पर शुक्र हमारी जिंदगी में पैसों के, प्यार के कारक होते हैं, साथ ही उन सभी भौतिक सुखों के कारक होते हैं जो हमें थोड़े समय के लिए खुशियां दे, जैसे कॉस्मेटिक्स, कपड़े, ज्वेलरी वगैरह वगैरह। वहीं पर मकर राशि के स्वामी हैं शनिदेव, जो हमें डिसिप्लिन में रहना सिखाते हैं, हम्बल रहना सिखाते हैं। जब ये तीनों का एक साथ कॉम्बिनेशन बनता है तो हमें हमारे पैसे सोच समझकर खर्च करने होंगे। इस समय में आपके पास पैसे तो बहुत सारे आएंगे, क्योंकि मकर राशि शुक्र की मित्र राशि मानी जाती है। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मकर राशि के स्वामी है शनिदेव, जो हमें डिसिप्लिन में रहना सिखाते हैं, तो खर्चे करते वक्त हमें थोड़ा सा संयम रखना ही होगा। अब जब शुक्र और मंगल एक साथ आते हैं तो वो आपकी काम वासना को बढ़ा देते हैं। तो अगर आप शादीशुदा हैं तो अपनी शादीशुदा जिंदगी को अच्छा और बेहतर बनाने की कोशिश करिएगा। किसी तीसरे व्यक्ति को शारीरिक सुख के लिए अपनी शादीशुदा जिंदगी को बर्बाद करने का मौका मत दीजिएगा। इस शुक्र मंगल योग के साथ साथ Valentines Day का भी लाभ मिलेगा। तो जो लोग प्यार की तलाश में हैं उन्हें प्यार मिलेगा, जो लोग शादी करना चाहते हैं उन्हें अच्छे रिश्ते आएंगे और कई लोगों के रिश्ते भी इस समय में तय हो सकते हैं। माहौल में प्यार ही प्यार होगा। इस समय में जो लोग architecture, fashion designing, interior designing, jewellery designing या मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उन सभी को बहुत ज़्यादा लाभ होगा। तो यही है कि आपके पास इस समय में प्यार भी आएगा, पैसा भी आएगा, लेकिन वो किस तरीके से आ रहा है और आप उसका कैसे उपयोग कर रहे हैं, ये आपकी आगे की ज़िंदगी तय करेगा। क्योंकि कल शनिदेव अस्त हो जाएंगे तो आपको थोड़ा सा संभल कर रहना होगा। इसका वीडियो भी मैं आपको बनाकर ज़रूर दूंगी। लेकिन सबसे ज़रूरी बात इन सब में यही है कि आपको विनम्र रहना है और डिसिप्लिन रहना है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। तब तक मुस्कुराते रहिए। बाय।